हाय एवरीवन, अनअकैडमी पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज के टिप्स एंड ट्रिक्स की क्लास में आज हम कवर करेंगे कंपाउंड इंटरेस्ट और किस तरीके से आप कंपाउंड इंटरेस्ट के क्वेश्चन को जल्दी सॉल्व कर सकते हैं, आज यही देखेंगे। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में क्या क्या है। सबसे पहले बात करें कि अगर आपको सीआई बहुत जल्दी निकालना है तो बेसिकली जो क्वेश्चन आता है वो दो साल और तीन साल के लिए आता है, लेकिन रेट ऑफ इंटरेस्ट का लोचा रहता है। कई बार क्या होता है कि जो रेट ऑफ इंटरेस्ट जो होता है वो काफी इजी दे देता है, पांच छह सात बारह परसेंट दे देता है, लेकिन कई बार रेट ऑफ इंटरेस्ट थोड़ा सा कठिन कर देता है, इसीलिए बच्चों को दिक्कत जाती है। सो बेसिकली आज का जो हमारा टॉपिक है वो दो साल और तीन साल के लिए है। कैसे आप दो साल और तीन साल के सीआई को जल्दी कैलकुलेट कर सकते हैं, आज उस पर चर्चा करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और इस कॉन्सेप्ट को यदि आप एक बार समझ लेंगे तो बहुत जल्दी आप आंसर ला सकते हैं, क्योंकि इस एक कॉन्सेप्ट से कई सारे क्वेश्चन सॉल्व होते हैं। ओके, तो चलिए दो साल वाला पहले करते हैं। तो क्वेश्चन हमारे सामने दिया हुआ है कि यदि प्रिंसिपल एक हजार हो, समय दो साल हो, रेट दस परसेंट हो, तो सीआई कैसे निकालें। बड़ा सरल सा क्वेश्चन है। तो देखिए जो मेथड मैं आपको बता रहा हूं उसमें आपको क्या करना है कि आपको देखना है समय दो साल है, तो अगर दो साल है तो आपको दो लाइन बनानी है, एक लाइन ये, एक लाइन ये, और घटते क्रम में बनानी है। ठीक है, घटते क्रम में बनानी है। अब इन बॉक्सेस में भरना क्या है आपको, तो एक साल का ब्याज। जैसे प्रिंसिपल एक हजार दिया है, समय दो साल दिया, रेट क्या है दस परसेंट है, तो यही ब्याज जो है आपको इन बॉक्सेस में भरना है। तो एक हजार का दस परसेंट क्या होता है बताइए, एक हजार का दस परसेंट होता है सौ, तो अगर सौ यहां पर है तो सौ आपको यहां पर भी रखना है। उसके बाद क्या करेंगे आप, यहां पर इस ब्याज का दस परसेंट रख देंगे, यानी कितना आ जाएगा दस, तो कितना हो जाएगा आपके पास, ये हो जाएगा दो सौ, ये हो जाएगा दस, आपके पास सीआई टोटल आ जाएगा कितना, दो सौ दस रुपए। यानी कि आप इसको अगर जोड़ देंगे आपका सीआई आ जाएगा। बहुत सिंपल है, बहुत ज्यादा सिंपल है। ठीक है, तो सीआई आप कैसे आ गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं और with in five to six second आप ला सकते हैं। इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा। प्रिंसिपल आठ हजार दिया है, समय दिया है आपको दो साल, रेट दिया है आपको छह परसेंट, आपको सीआई भी बताना है, आपको एसआई भी बताना है, ओके दोनों बताना है। तो दो साल के लिए आप दो लाइन बनाइए, पहली लाइन दूसरी लाइन, एक लाइन ये घटते क्रम में। यहां पर क्या भरेंगे आप, ब्याज भरेंगे। तो आठ हजार का छह परसेंट क्या होगा भाई, भाई आठ हजार के यदि आप छह परसेंट निकालोगे तो ये कट जाएगा आपके पास, हो जाएगा आठ छह अड़तालीस यानी चार सौ अस्सी, और यहां पर भी कितना आ जाएगा आपके पास चार सौ अस्सी। फिर इसका आठ परसेंट यहां पे रख दो, एज सिंपल। तो बस यदि आप 480 का आठ परसेंट निकालोगे तो ये तो ये कट जाएगा, आठ टाइम हो जाएगा चौसठ, आपके पास बचेगा छह, आठ चौको बत्तीस और छह अड़तीस बटे दस, यानी कि 38.4 यहां पर आ जाएगा। दोनों को जोड़ दीजिए, आ गया आपका सीआई। ठीक है, सीआई कितना हो जाएगा आपके पास, यहां पर हो जाएगा आपके पास 960 और इसमें आपको 38.4 जोड़ देना है। यदि आप 38.4 जोड़ते हैं तो कितना आ जाएगा आपके पास, छह तीन नौ, नौ सौ अंठानवे दशमलव चार। बहुत सरल।
आ गया। अच्छा, अब एसआई कैसे निकालें? तो हमेशा याद रखिएगा कि इस मेथड को, लाइन मेथड कह सकते हैं आप इसको, इस मेथड में ये जो पहला वाला बॉक्स होता है ये हमेशा आपका एसआई होता है, हमेशा आपका एसआई होता है। यानी नौ सौ साठ रुपए क्या है आपका एसआई है। क्लियर है, कुछ भी कठिन नहीं है, सरल है। और प्रैक्टिस करते हैं, जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे आपसे उतना ही ज्यादा बनेगा। यहां पर मैंने तीन क्वेश्चन लिया है, सीआई लिया है, एसआई लिया है और सीआई माइनस एसआई लिया है। तो आइए देखते हैं कि इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। पंद्रह सौ दिया है, दो साल दिया है, तो लाइन कितनी बनाएंगे आप? दो लाइन, ठीक है। यहां पर भरिए ब्याज, तो पंद्रह का कितना निकालेंगे आप? आठ परसेंट निकालेंगे, तो पंद्रह अट्ठे होता है आपके पास कितना? एक सौ बीस। तो यहां पर आ जाएगा एक सौ बीस, यहां पर हो जाएगा आपके पास एक सौ बीस। फिर यहां पर एक सौ बीस का आठ परसेंट लेंगे तो बारह अट्ठे होता है छियानवे, यानी कि नाइन पॉइंट सिक्स आ जाएगा। तो सिंपल भाषा में यदि कहें तो सीआई कितना आएगा, जोड़ दीजिए दोनों को, दो सौ चालीस और नाइन पॉइंट सिक्स यहां पर है, यानी कि दो सौ उनचास दशमलव छह आपका आ जाएगा क्या? सीआई। इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, आराम से आपसे बन जाएगा ये। एसआई क्या है? हमेशा पहली वाली लाइन क्या होती है आपकी? एसआई होती है। तो एसआई कितना हो जाएगा आपके पास? टू फोर्टी। नौ सीआई क्या होता है? तो याद रखिएगा पहली वाली लाइन को छोड़कर जो कुछ भी यहां पे बच जाता है, जैसे यहां पर नाइन पॉइंट सिक्स है, ये हमेशा आपका होगा सीआई माइनस एसआई, हमेशा आपके पास सीआई माइनस एसआई होगी। तो दो साल का जो अंतर आएगा सीआई और एसआई के बीच में वो आएगा नाइन पॉइंट सिक्स। आई होप आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब इस क्वेश्चन से रिलेटेड कुछ और सॉल्व करते हैं, ये क्वेश्चन बाद में देखेंगे, पहले कुछ प्रैक्टिस कर लेते हैं। तो यहां पर मैं डिफरेंट डिफरेंट नंबर्स लूंगा और उसको सॉल्व करेंगे। मान लीजिए आपके पास प्रिंसिपल मैंने ले लिया यहां पे चार हजार रुपए, आपके पास जो रेट दिया हुआ है वो दिया हुआ है पांच परसेंट, समय दिया हुआ है आपके पास दो साल। मेरा प्रश्न ये है कि सीआई क्या होगा? ठीक है, मेरा प्रश्न ये है कि सीआई सिर्फ दूसरे साल का कितना बना होगा। मेरा प्रश्न ये है कि दूसरे साल के सीआई और पहले साल के एसआई के बीच में कितने का अंतर होगा। अब एक क्वेश्चन से कई सारे सॉल्यूशन आपके सामने आ जाएंगे। तो चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं, फोकस करिएगा और याद रखिएगा ये सारे क्वेश्चन आप एक ही मेथड से ले आएंगे, तीन क्वेश्चन ना एक ही मेथड से आ जाएगा। भाई दो साल दिया है आपको यहाँ पे, ये दिया है आपको दो साल, तो कितनी लाइन बनाएंगे आप बताइए? दो लाइन बनाएंगे आप यहाँ पे, ठीक है। ब्याज भरिए यहां पर, तो भाई चार हजार का आठ परसेंट कितना होता है? आठ पंचे चालीस, सॉरी पांचों को बीस, तो ये हो जाएगा आपके पास दो सौ। यहां पर भी हूबहू दो सौ उतार लीजिए। उसके बाद यहां पर क्या करेंगे आप, दो सौ का पांच परसेंट लेंगे और दो सौ का पांच परसेंट कितना होगा, दस होगा। तो सीआई तो क्लियर हो गया कि सीआई आ जाएगा आपके पास, यहां पे हो जाएगा ये चार सौ, यहां पे हो जाएगा आपके पास दस, सीआई हो जाएगा आपके पास चार सौ दस।
नाउ अगला जो क्वेश्चन है वो ये पूछ रहा है कि दूसरे साल का, सिर्फ दूसरे साल का सीआई कितना होगा। तो आपको बता दूं कि पहले साल का सीआई जो होता है वो ये होता है, ये पहले साल का सीआई है, और यदि आपसे दूसरे साल का सीआई पूछे तो ये पूरा आपका दूसरे साल का सीआई होगा, ये पूरा, यानी पहली लाइन पहले साल का सीआई, दूसरी लाइन दूसरे साल का सीआई, यानी दूसरे साल का जो सीआई बनेगा आपका वो कितना बनेगा, 210। अब प्रश्न ये है कि पहले दूसरे साल का जो सीआई है और पहले साल के एसआई के बीच में कितने का अंतर है। तो पहले साल का एसआई ये है, ठीक है, और ठीक उसी प्रकार दूसरे साल का सीआई आपके पास ये है। तो ये बताइए ये दोनों में कितने का अंतर है, सिर्फ 10 का अंतर है, 10 एक्स्ट्रा हो रहा है, तो यहां पर आ गया 10, ठीक है। तो देखिए कितना इजी है, आप एक ही मेथड से सारी चीजें निकाल पा रहे हैं। इसी पर एक क्वेश्चन लेता हूं, ये ऑलरेडी कई बार आप लोगों ने ये क्वेश्चन देखा होगा और किस तरीके से आप इसको आसानी से कर सकते हैं, फोकस करिएगा। प्रश्न दिया किसी धनराशि पर दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज 210 और 200 रुपए है। यदि ब्याज की दर समान हो, मतलब सीआई के लिए जो रेट है वही अगर एसआई के लिए रेट हो, तो वो राशि यानी कि मूलधन क्या होगा और इसके अलावा रेट क्या होगा। चलिए आइए जान लेते हैं कि ये क्वेश्चन सॉल्व कैसे होगा। सेम वही मेथड अपनाएंगे। नाउ फोकस करिएगा, एसआई कितना दिया है, एसआई दिया है दो साल के लिए आपको 200 रुपए, क्योंकि एसआई हर साल बराबर मिलती है, मतलब पहले साल 100 रुपए मिला होगा, दूसरे साल 200 रुपए मिला होगा। सीआई की बात करें तो सीआई के लिए बोल रहा है कि दो साल में कितना रहा होगा, 210 रुपए रहा होगा, दस रुपए ज्यादा। तो अगेन समय हमको दो साल दिया है तो हम क्या करेंगे, लाइन मेथड का प्रयोग करेंगे, ये ये और ये, ठीक है। अब फोकस करिएगा यहां पे, पहला वाला बॉक्स क्या होता है आपका, एसआई होता है। यहां पर पहले साल का ब्याज रखेंगे, यहां पर दूसरे साल का ब्याज रखेंगे। तो क्योंकि दो साल में एसआई मिला है दो सौ रुपए, यानी पहले साल सौ रुपए मिला होगा और दूसरे साल भी कितना मिला होगा आपको, सौ रुपए मिला होगा। ये एसआई है, ठीक है। अब जब सीआई की बात करूंगा तो यहां पर क्या होता है, एक्स्ट्रा जो ब्याज मिलता है एसआई से जो एक्स्ट्रा ब्याज मिलता है वही सीआई होता है। तो एक्स्ट्रा कितना जा रहा है, दस रुपए एक्स्ट्रा जा रहा है, तो दस रुपए यहां पर आएगा। यानी कि पहला वाला बॉक्स आपका एसआई शो करता है और दोनों बॉक्स को मिला दो तो सीआई शो करता है, ठीक है। प्रश्न ये है कि राशि और दर क्या होगी। तो देखिए सबसे सरल तरीका है आपके पास दर निकालने का, आप कोई फॉर्मूला यूज मत करिए, आप सिर्फ इतना देखिए कि ये जो दस रुपए मिला है किस पर मिला है, इस पर मिलता है, इस पर मिलता है, पहले साल के बाद पर मिलता है और इस सेम रेट से मिलता है। यानी कि मैं ये देख लूं कि ये दस रुपए सौ का कितना परसेंट है, वही रेट होगा। भाई दस रुपए सौ रुपए का कितना परसेंट होगा, दस परसेंट ही तो होगा। यानी कि जो मेरा रेट होगा वो क्या होगा, दस परसेंट होगा। यानी रेट मुझे मिल गया दस परसेंट।
एसआई मेरे पास है दो सौ रुपए, तो प्रिंसिपल कितना होगा? याद रखना कि प्रिंसिपल निकालने के लिए आप सीधे फॉर्मूला यूज कर लीजिए, SI into hundred upon ten into two. तो सीधी सी बात है, ये जाएगा, ये जाएगा, दो से सौ बार में एक हजार आ जाएगा, यानी कि आपके पास आंसर आएगा ये। क्लियर है, इजी है। तो जब भी कभी आपको एसआई भी दिया हो, जब भी कभी आपको सीआई दोनों एक ही क्वेश्चन में दिया हो और रेट पूछ रहा हो, तो आपको यही मेथड लगाना है। तो आई होप आप लोग को ये समझ में आ गया होगा। एक प्रैक्टिस और करते हैं इसी क्वेश्चन पर बेस्ड। मान लीजिए आपको एसआई दिया हुआ है आठ सौ चालीस रुपए, सॉरी आठ सौ रुपये बोल रहा हूं, एक सेकंड रुकिएगा, हाँ प्रश्न ले लेते हैं यहाँ पे। सीआई आपको दिया है आठ सौ चालीस रुपए और एसआई आपको दिया है आठ सौ रुपए। हमको यह बताना है कि रेट क्या होगा अगर समय हमारे पास दो साल है। तो फंडा क्या है बेटा हमारे पास? फंडा हमारे पास सेम है, पहला साल, दूसरा साल, यहां पर आपके पास ये हो जाना चाहिए दो साल के लिए जो बनेगा। सो यहां पर क्या करेंगे, यहां पर आप ये देखिए एसआई, एसआई शुरू करिएगा, एसआई हर साल बराबर मिलता है, यानी अगर दो साल में आठ सौ मिला होगा तो पहले साल कितना मिला होगा चार सौ, दूसरे साल कितना मिला होगा चार सौ। अब बात करें सीआई की, तो सीआई एसआई से चालीस रुपए ज्यादा है, जो ज्यादा है वो यहां पे रख दो, ये पूरा आपका हो जाएगा सीआई और सिर्फ पहला वाला बॉक्स आपका हो जाता है एसआई। तो बस वही देखना है कि यार ये चालीस चार सौ का कितना परसेंट है, बस खत्म। चालीस चार सौ का दस परसेंट है, देख के समझ में आ जाएगा आपको। तो तुरंत आप निकाल सकते हैं बिना किसी फॉर्मूले का यूज करके, सिर्फ और सिर्फ इसी मेथड से। और इस मेथड से आप बहुत सारी चीजें कर सकते हैं। सो, यहां से हमारा सेकेंड ईयर वाला कॉन्सेप्ट खत्म होता है। अब सेकेंड ईयर में ही अगर कॉम्प्लेक्स रेट दे दे आपको, कॉम्प्लेक्स मतलब अगर आपको रेट दे देता है मान लीजिए 6.25%, सपोज करिएगा सेम क्वेश्चन ले रहे हैं, लेकिन रेट इस बार कठिन है, 6.25% दिया हुआ है और समय आपके पास यहां पर है दो साल, ठीक है। अब दो साल का समय दे दिया है। अब यहां पर बोलता है कि यार सीआई बताओ, यदि आपके पास जो प्रिंसिपल है वो पच्चीस सौ साठ रुपए है, ठीक है, हमको यहां पे सीआई बताना है और बाकी सारी चीजें भी हम लगे हाथ निकाल लेंगे। तो अगेन देखिए दो साल दिया है आपको, दो साल दिया तो कितनी लाइन खींचेंगे आप, दो लाइन खींचेंगे घटते क्रम में। नाउ किसी चीज का 6.25% निकालना क्या होता है, थोड़ा सा कठिन होता है। तो इसकी फ्रैक्शनल वैल्यू होती है एक बटे सोलह। जिन बच्चों ने फ्रैक्शनल वैल्यू नहीं पढ़ी बेटा, अनअकैडमी पर जाके आप परसेंटेज की मेरी कोई सी भी क्लास पढ़ सकते हैं, हालांकि मैं यहां पे ही बताऊंगा आपको। तो 6.25% किसके बराबर होता है, एक बटे सोलह के बराबर होता है। तो किसी चीज का 6.25% निकालने की बजाय यदि आप उसका एक बटे सोलह निकाल देते हैं वो ज्यादा इजी होगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं।
यहां पर देखिएगा, आपको दिया प्रिंसिपल कितना, 2560 रुपया दिया है। जो ब्याज मुझे मिलेगा 6.25% वो इसी पर मिलेगा, तो मैं सीधे इसका एक बटे सोलह निकाल दूंगा। 16 से कितनी बार में जाएगा, 16 बार में ही जाएगा, यानी यहां पर पहले साल का ब्याज आ जाएगा 160, यहां पर भी आ जाएगा 160। फिर क्या करेंगे आप, इसका एक बटे सोलह निकाल दीजिए, तो 16 16 कटेंगे, यहां पे कितना आ जाएगा आपके पास 10। तो टोटल आपके पास जो सीआई आ जाएगा वो कितना आ जाएगा भाई, 16 16 हो जाएगा आपके पास 320, और ये वाला प्लस का 10, यानी कि टोटल आ जाएगा आपके पास 330 रुपए का सीआई। यदि आपसे यहीं पर पूछ देता एसआई क्या होगा, तो जो ये पहली वाली लाइन है आपकी, ये आपकी एसआई होती, यानी कि 320 रुपए आपके पास हो जाता है एसआई। यदि आपसे ये कहता कि सीआई माइनस एसआई क्या है ऐसे केस में, तो सीधे सीधे ये ये सीआई माइनस एसआई है आपके पास। इसी में यदि आपसे वो ये पूछ लेता कि दूसरे साल का सीआई क्या है, यानी कि सेकेंड ईयर का सीआई क्या है, तो क्या होता, ये वाली जो लाइन है आपकी वो होती है, यानी 170 रुपए। तो आई होप आपको ये दो साल वाला समझ में आ गया होगा, बहुत इजी है, बहुत जल्दी आ जाता है। इसी मेथड का यूज करके अगली क्लास में हम तीन साल वाला एसआई भी निकालेंगे। तो आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। अगली क्लास में हम नए क्वेश्चंस भी देखेंगे। तो एक बार अगर आपको रिवाइज करा दूं तो हमने अभी तक क्या किया एक बार देख लीजिएगा फटाफट। दो टाइप के रेट आते हैं आपके सीआई में, एक तो सरल जो कि 5, 6, 7 और 12% होते हैं, एक कठिन जो कि 6.25 या 11.11 या कुछ इस टाइप से क्वेश्चन दे देता है। जनरली क्वेश्चन दो या तीन साल का आता है, तो दो या तीन साल वाला पहले आप उसमें मैच्योर हुई है। दो साल वाला मैंने आपको बताया, अगर दो साल दिया दो लाइन बनाइएगा, घटते क्रम में एक और बनाना पड़ेगा, फिर तीन साल का जब आप करेंगे तो तीन लाइन बनाना पड़ता है। तो बड़ा सिंपल सा ये मेथड। उसके बाद आपने देखा कि सीआई भी निकाल सकते हैं इससे, एसआई भी निकाल सकते हैं इससे, सीआई माइनस एसआई भी निकाल सकते हैं इससे, रेट भी निकाल सकते हैं इससे। इसके अलावा यदि आपसे पूछता है सेकेंड ईयर का सीआई, कोई भी चीज एक पूछ देता है तो वो निकाल सकते हैं आप। तो आई थिंक ये इजी है, इसको ट्राई करिएगा, क्वेश्चन लगाइएगा, कोई डाउट होगा तो डिस्कशन में पूछेगा, कमेंट सेक्शन में पूछेगा। सो, यदि आपको ये क्लास पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे और भी आप लोग के लिए आ, इसी टाइप के शॉर्ट वीडियोस लेकर आएंगे ताकि आप लोग की जो तैयारी है आ, वो और अच्छी हो सके, और भी कठिन कठिन क्वेश्चन को कैसे आप इजिली कर सकते हैं वो वाली क्लासेस भी जल्दी आएंगी। सो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू सो मच.